बिसमिल्ला इरुख्मान इरुहीम, असलाम अलेकूम, आज हम सेकेंड इर फिजिक्स के चाप्टर नबर 12 अलेक्ट्रोस्टाटिक्स के एक्सरसाइस के नुमारिकल, सेकेंड नुमारिकल करेंगे 12.2 जिसमें के हमें ये डाइग्राम गिवन है और विक्टोरियली जो है वो न इलेक्ट्रोस्टाटिक फोर्स कैलकूलेट हमने करनी हैं, सो बेसिकली सबसे पहले हम इस डाइग्राम को थोड़ा अलाबरेटली ड्रॉ करेंगे, यह देखें, हमारे पास गिवन सिन्यारियो था, उसमें हमारे पास तीन चार्जेस हैं, Q1, Q2 and Q, बेसिकली हमने इस Q चार् के नेक्ट्रोस्टाटिक फोर्स कैलकूलेट करनी हैं, सो सबसे पहले हम देखते हैं, देखें, Q का जो हमें मैगनिचुड गिवन है, 4 माइक्रो कूलम, Q1 का 1 माइक्रो कूलम, और Q2 का माइनस 1 माइक्रो कूलम, जो Q2 का Q के साथ डिस्टन्स है, वो 1 मीटर है, इसी तरहा Q1 Q के ओपर फोर्स एगजर्ट कर रहा है, वो अलॉंग दी लाइन जोनिग दो चारज जो है, वो F1 एगजर्ट हो रही है, चुनके Q1 एक पॉजिटिव चार्ज है, तो इसकी फील्ड और फोर्स जो है, वो अवे फोर्स होगी, यानि आउट्वर्ड डिरेक्ट होगी, तो इ negative charges होते हैं वो उनकी जो fields of force की direction होती है वो inward होती है यानि towards them होती है तो इसलिए हमने इसकी direction towards the charge draw की है अब यह जो F1 force exert हो रही है और F2 force exert हो रही है इसको हम vector components में resolve कर लेते हैं rectangular components में क्यूंकि हमें question में कहा गया है कि vectorally जो है हमने resultant force को calculate करना है so F1 को हम दो components में X and Y components में resolve करते हैं जो कि F1 cos theta and F1 sin theta हमारे पास होगी इसी तरह F2 को vector components में rectangular components में जिब resolve करेंगे तो हमारे पस F2 cos theta and F2 sin theta आ जाएगा अब यहां पर एक बात जो है वो notice कीज़े के हमारे पस जो F1 cos theta and F2 cos theta हैं वो दोनों along the positive x-axis हैं लेकिन जहां पर हम y-axis के components along the y-axis components की बात करें तो F1 sin theta positive y-axis की तरफ direct है और F2 sin theta negative y-axis की तरफ directed है जब हम F2 को components में resolve करेंगे तो इसके sin theta F2 sin theta के साथ negative sin आएगा क्यूंकि इसकी direction along negative y-axis है इसके लावा theta यह जो हमें diagram में given है वो यह दो theta's है बट हमें जो theta's required है वो एक यह theta है और एक यह theta है तो यह theta's basically अगर हम यह theta calculate कर लें tangent inverse of y by x से तो यह theta this theta is equal to this theta क्योंकि यह एक rule है कि अगर हमारे पस दो parallel lines है जो कि हमारे पस इस case में एक यह है और एक यह है यह दो parallel lines है अगर यह traverse हो रही हो एक line के साथ इस तरह से cut हो रही हो तो हमारे पस यह angle और यह angle जनको हम corresponding angles कहते हैं यह equal होते हैं मतलब जो इसका angle की value होगी वो ही इस angle की value होगी तो अगर हम यह theta find कर लेते हैं तो theta की यही value यहां पर हमारे पस होगी इसी तरह अगर यह theta हम find करें तो हमारे पस यह जो theta है theta की value है वो इसके equal होगी यह theta हम find कर सकते हैं tangent inverse of y by x से क्योंके again वो ही rule है theorem है कि हमारे पस दो parallel lines है अगर वो एक straight line से traverse हो रही है तो जो इनके interior angles होते है यानि जो inside angles बनते हैं वो equal होते हैं हमारे पस तो यहाँ पर भी हमारे पस दो parallel lines है ठीक है और यह line traverse करी है इनको तो यह और यह interior angles हैं तो जो यह दोनों equal होंगे अब यहाँ पर यह देखें कि दोनों के theta के लिए y component और x component दोनों के same है तो अगर हम कोई सा भी एक theta find कर लें तो वो basically इन दोनों thetas की value होगे क्योंके tangent inverse of y by x से हम find करेंगे तो y is 0.8 over here and x is 0.6 over here similarly over here for this theta y is 0.8 and x is 0.6 so the value will be the same अब हम चलते हैं अपने first step की तरफ जिसमें के हमने given data jot down कर लिया है q1 की value 1 micro coulum 1 into 10 is over minus 6 coulum q2 की value minus 1 micro coulum minus 1 into 10 is over minus 6 coulum q की value 4 micro coulum 4 into 10 is over minus 6 coulum r1 जो है जो के हमारे पास distance था q1 का q के साथ वो 1 meter इसी तरह r2 हमारे पास q2 का q के साथ distance 1 meter हमने note down कर लिया है इस यह जो हमारे पास दो triangles हैं इनको हमने a, b, c और d के साथ denote कर लिया है अपनी असानी के लिए हम देख सकते हैं के a, c is equal to b, c is equal to 0.6 centimeter 0.6 meter a, c is equal to b, c and both are equal to 0.6 meter similarly a, d is equal to b, d is equal to 1 meter and from the diagram we can see a, d is equal to b, d and both are equal to 1 meter then the last thing is c, d that is 0.8 meter for both of them this is c, d 0.8 meter okay, now let's start the calculations हमने determine क्या करना है हमने f1 and f2 forces को determine करना है ताके, finally, जो हमारे पास resultant force है, f, हम वो find कर सकें जिसका x component fx है and y component fy है fx, जो है, वो f1 के x component यदि f2 के x component का sum होगा fy, जो है, यानि y component resultant force का y component of f1, यानि f1 sin theta और f2 sin theta के sum के बराबर होगा तो हमारे पस दोनों x and y components resultant force के आ जाएंगे and that will be our answer so, सबसे पहले जो हमारे पस triangles थी, c, a, d किसी भी एक triangle, चूंके हम देख चुके हैं कि theta दोनों में same value आएगी तो हम कोई सी भी एक triangle ले लेते हैं c, a, d और ये theta find कर लेते हैं that theta will be the same as this one and this one so, triangle c, a, d के साथ tangent theta is equal to c, d by a, c और c, d और a, c की values put की हमारे पस और theta हमने tangent inverse of y by x से find कर लिया that is equal to 53 degrees उसके बाद f1 force जो है उसका magnitude हम find करेंगे coulomb's formula से जो के है 1 by 4 by epsilon naught q1 into q q क्योंकि q1 का जो force exert हो रही है qq पर वो हम find out कर रहे है so q1 into q q and divided by r1 जो r1 distance है q1 का q के साथ वो हम यहां पर put करेंगे values हमने put की 1 by 4 by epsilon naught की 9 into 10 is to power 9 then q1 की value है 10 is to power minus 6 1 into 10 is to power minus 6 and that is similar as 10 is to power minus 6 then q की value है 4 into 10 is to power minus 6 then r की value है 1 जिसका हमने square ले लिया इसके बाद हमने 9 4,000 multiply कर लिया 36 and basis जो है वो 10 की जितनी basis है वो हमने उनकी powers आड़ कर ले 9 minus 6 minus 6 then 1 जो है उसका square हमने लिया है तो that is equal to 1 denominator में 1 हो तो उसको लिखने की जुगत नहीं होती then हमारे पास 36 multiplied by 10 is to power minus 3 जिब 10 is to power minus 3 को हम 36 के साथ resolve करेंगे तो it means कि हम point को shift कर रहे हैं towards from right to left 3 digits क्योंके minus 3 है हमारे पास so f1 की value 0.036 newton हमारे पास आ गए अब हम f2 के magnitude find करेंगे और चुँके f2 जो है हमारे पास basically q2 की जो force exert हो रही है q2 के उपर वो है तो q2 हमारे पास minus 1 micro coulum है लेकिन फिल वक हम चुँके सिर्फ magnitude की बात कर रहे हैं so हम यहां पर इसके साथ q2 के साथ minus का sign नहीं लगाएंगे we'll use it for finding out the direction ठीक है so यहां पर हम सिर्फ 10 इस्ट पर minus 6 यानि 1 into 10 इस्ट पर minus 6 लखेंगे again हम जब इसको solve करेंगे चुके values almost same है so हमारे पास answer f2 का भी 0.036 आ जाएगा इसके बाद हमारे पास next step क्या है कि हमने f1 को उसके components में resolve करना है यानि f1 cos theta into i hat plus f1 sin theta into j hat तो f1 की value put करतें 0.036 है cos of theta, theta हम find out कर चुके थे 53 degrees था चुके cos theta जो है वो cos जो है वो basically x component को represent करता है सो इसलिए i hat आएगा sin theta जो है वो y component को show करता है सो इसलिए j hat आएगा जब हम cos theta की value find करेंगे cos of 53 degrees की और इसको multiply करेंगे 0.036 के साथ तो हमारे पास 0.02167 आ जाएगा जिसके साथ हम i hat लगाएंगे ताकि यह show हो कि यह हमारे पास x component है similarly sin of 53 degrees find करके 0.036 के साथ multiply करें और हमारे पास 0.0287 j hat आ जाएगा and the unit will be newton अब हम f2 को इसके x और y components में resolve करते हैं again हमने जहां पे diagram में यह बात देखी थी कि f2 में हमारे पास जुसका y component है वो along negative y axis है so इसलिए उसके साथ minus का sign आएगा negative उसके y component के साथ so f2 cos theta i hat minus f2 sin theta j hat कि minus इसलिए आया है क्योंकि y component जो है वो along negative y axis है then again putting all the values and solving it हमारे पास values same है but सिर्फ y axis के साथ जो है वो sign different है y component के साथ finally अब हम लोग f जो resultant force है जो के हमारे पास in this direction है ठीक है इसको find out करेंगे diagram से भी हमें समझ में आ रहा है कि x component है f1 का और f2 का sorry y component है f1 का और f2 का y component है वो दूसरे को cancel out करें because they are equal in magnitude and opposite in direction जबके दोनों के जो x components है वो एक दूसरे को superimpose कर रहे है so they will be added so यहाँ पर हम लोग same चीज़ कर रहे है f1 cos theta plus f2 cos theta into i hat f1 sin theta plus f2 sin theta but चुँके जब हम values put करेंगे तो f2 sin theta के साथ negative का sign है so 0287 minus 0287 that will be 0 j hat जबके x component में 02167 plus 02167 जब इनको add करेंगे तो हमारे पास value आएगी round off करने के बाद 043 i hat चुके y component हमारे पास 0 है so इसको लिखने की ज़रुवत नहीं है and finally the answer is the resultant force is 0.043 i hat into and the unit is newton यह देखिए हमारे पास resultant force है वो along the x-axis positive x-axis है ठीक है यह हमारे पास answer आगया is numerical का I hope कि आपको अच्छी ताय से समझ में आगया होगा please subscribe to my channel and you can email me any questions if you have or any queries thank you and see you soon inshallah